नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Raj Halwai Raj Halwai recipe में आप सभी का स्वागत।
तो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएंगे आटे की बर्फ़ी। आटे की बर्फ़ी बहुत सॉफ्ट और टेस्टी बनती है और कभी ना ख़राब होने वाली होती है। ये देखिए, इस तरह हमारी बर्फ़ी बनके कंप्लीट होती है और बहुत टेस्टी बनके तैयार होती है। तो ये देखिए, इस तरह हम तैयार करेंगे बर्फ़ी। तो रेसिपी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस ऑन किए हैं और इस पर हम कढ़ाई रखे हैं। सबसे पहले हमने 125 एम एल रिफाइंड ऑयल ऐड किया है, ये हाफ कप है। उसके बाद हम इसमें हाफ कप ऐड करेंगे घी, ये भी 125 ग्राम है। दोनों मिक्स करके हम बनाएंगे बर्फ़ी आटे वाली। तो इस तरह हल्का सा जब ये गर्म हो जाता है तो इसमें हम दो कप आटा ऐड करते हैं, वज़न में 400 ग्राम आटा। ये देखिए, हम पूरा भर भर के कप ऐड कर रहे हैं। ये 400 ग्राम आटा हो गया और इसके साथ हम भूनेंगे। ये देखिए, इस तरह हम घी में भूनते रहेंगे। ये थोड़ा थोड़ा सूखा हो, बाद में ये गिल्ला हो जाता है। जैसे जैसे हम भूनते हैं वैसे वैसे इस आटे का वज़न कम हो जाता है और घी का वज़न कम नहीं होता, इसलिए धीरे धीरे ये गिल्ला हो जाता है। ये देखिए, जैसे जैसे ये ब्राउन होगा वैसे वैसे थोड़ा सा घी इसमें ज़्यादा लगने लगता है। तो इस तरह हम भूनते रहेंगे, जब तक हम भूनते रहेंगे जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाता। ये देखिए, तो इस तरह हम ब्राउन करेंगे। अब ये धीरे धीरे ब्राउन होना शुरू हो गया है। इसको पंद्रह मिनट तक लग जाता है भूनते भूनते, तो ये टेस्टी आटा बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए, जितना ही बढ़िया ब्राउन कर लोगे उतना हमारी बर्फ़ी टेस्टी बनती है। तो ये अच्छी तरह ब्राउन हो गया है। इसको गैस से उतार कर हम दूसरे बंद चूल्हे पर रख देते हैं। उसके बाद यहाँ हम ठंडा करते रहेंगे। ये देखिए, इस तरह हिलाते रहेंगे। ये दस पंद्रह मिनट में अच्छी तरह ठंडा हो जाता है। हल्का हल्का गर्म जब रह जाता है तो इसमें हम एक चम्मच सूंड पाउडर ऐड करते हैं और साथ में हम इलायची का पाउडर ऐड करेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा इलायची का पाउडर ऐड कर दिया। अब दोनों हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए, ये पूरे ब्राउन आटा हमने भून के तैयार किया है और इसमें घी भी ज़्यादा नहीं है। ये देखिए, तो इस तरह जब ये हल्का हल्का गर्म रह जाता है तो यहाँ हम शुगर ऐड करेंगे। ये देखिए, ये हल्का हल्का गर्म है। अब यहाँ हम शुगर ऐड करेंगे। शुगर हम एक कप ऐड करेंगे और शुगर हमने पाउडर ऐड किया है। ये तो मिक्सी कर लीजिए या पाउडर मार्केट में मिल जाता है। ये 200 ग्राम है। इस तरह हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए, अच्छी तरह इसको मिक्स करते हैं। हाथों से मैश करना पड़ेगा तब ये सही से मिक्स होता है। तो पहले हम अपने करछी से कर लेते हैं, उसके बाद में हम हाथों से मिक्स करते हैं, तब ये सही तरीके से मिक्स होता है। ये देखिए, तो यहाँ हम अच्छी तरह हाथों से मिक्स करके उसके बाद में हम ट्रे में इसको जमाएंगे। ये देखिए, इसमें पानी और चाशनी की कोई ज़रूरत नहीं है। और ये ट्रे में हम ऑयल से ग्रीस कर देते हैं और इसमें हम बर्फ़ी की शेप में प्लेन कर देते हैं। ये देखिए, ये बर्फ़ी बहुत टेस्टी होती है। और दूसरी बात यह है, कभी ख़राब होने वाली बर्फ़ी नहीं होती, क्यों इसमें हमारी चाशनी भी नहीं लगी है, ना इसमें कोई पानी लगा है, इसलिए ये बहुत टेस्टी होती है और ये ख़राब होने वाली नहीं होती। अच्छी तरह ब्राउन कर दिया है और इस तरह ये देखिए बर्फ़ी शेप में प्लेन करके ऊपर बर्क लगा दिया है। आपके पास बर्क है तो लगा दीजिए, नहीं तो वैसे भी बर्फ़ी काफ़ी टेस्टी होती है। ये देखिए, ऊपर से हमने थोड़ा सा पिस्ता और बादाम कट के ऐड किया है। अब ये हमारी बर्फ़ी कंप्लीट है, सिर्फ एक घंटे तक ये जम जाती है। ये देखिए, रिफाइंड ऑयल इसलिए ऐड किया जाता है कि हमारी बर्फ़ी पूरी मुलायम और सॉफ्ट रहती है। रिफाइंड ऑयल अच्छे क्वालिटी का हो तो बेस्ट बर्फ़ी हमारी बनके तैयार हो जाती है। अब एक घंटे में ये बर्फ़ी हमारी जम गई है, इस तरह हम कट कर देंगे। ये देखिए, ये आसानी से कट जाता है, एक घंटे के अंदर ही जम जाता है ये बर्फ़ी और बहुत आसानी से कटा जाता है। और इस तरह ये देखिए, चौरस से थोड़ा लंबा पीस बना लेंगे और इस तरह हम बर्फ़ी कट के तैयार कर देंगे। इसको एक प्लेट में जोड़ देंगे। हम एक पीस आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये आसानी से निकल आता है और ये बहुत सॉफ्ट बर्फ़ी, ये बिल्कुल चूरमा की तरह होता है। तो इस तरह बर्फ़ी आप बना सकते हैं। इसको हम तोड़ के भी दिखाते हैं। ये देखिए, आसानी से टूट जाता है और बहुत अंदर से सॉफ्ट होता है और काफ़ी समय तक आप स्टोर करके खा सकते हो, चाहे बाहर रख दीजिए, चाहे आप फ्रिज में भी रख सकते हो, लेकिन आ ये ख़राब होने वाली बर्फ़ी नहीं होती। तो इस तरह हम एक प्लेट में जोड़ देंगे। हमारी ये बर्फ़ी बनके कंप्लीट है, आप भी बना सकते हो। और दोस्तों, आप हमें Instagram और Facebook पे भी फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में हमारा लिंक दिया हुआ है। और दोस्तों, हमारे चैनल पे जाइए तो हमारे चैनल पे हर एक तरह की वीडियो मिठाई की मौजूद है, आप देख सकते हो। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, हमें आप लोगों का प्यार बहुत मिल रहा है।
और दोस्तों, आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ज़रूर दबाएं।